नमस्कार मित्रों, इस समय आप Satya Vachan कार्यक्रम देख रहे हैं और मैं आप सबका इस कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत करता हूं। इस कार्यक्रम में हम परमेश्वर की विभिन्न बातों को जानने का प्रयास कर रहे हैं कि वह आपके जीवन और मेरे जीवन के प्रति कितना विश्वास योग्य है। परमेश्वर उन सब पर जो विश्वास करने वाले हैं उन पर अपनी सामर्थ्य को प्रकट करता है। परमेश्वर के वचन का ज्ञान हमें उसके निकट रहने में सहायता करता है। इसलिए इस कार्यक्रम में हम परमेश्वर के वचन का सिलसिलेवार अध्ययन करते आ रहे हैं ताकि उसकी एक एक बातों को भली भांति जान लें कि हम उसकी किसी भी आशीष को ना खोएं और किसी चूक के कारण उसके दंड के भागी ना हो या किसी गलती के कारण हम उसके दंड के भागी ना हो। परमेश्वर प्रेमी और दयालु परमेश्वर है, लेकिन वह न्यायी परमेश्वर भी है। उसके पास मनुष्य को आशीष देने के लिए निश्चित नियम है। जब हम उन्हें जानेंगे तो उसके अनुरूप व्यवहार भी करेंगे और परिणाम स्वरूप वह हमें अपनी आशीषों का भागी बनाएगा। जानकारी की कमी और लापरवाही हमें परमेश्वर की उपस्थिति और उसकी आशीषों से दूर कर देती है, जो कभी-कभी दर्दनाक होता है, कई बार बहुत कष्ट भरा होता है। परमेश्वर का वचन हमें इन बातों से सचेत करता है। परमेश्वर की संतान के लिए परमेश्वर से फिरकर देह की इच्छा को पूरी करना एक खतरे की घंटी है। आज का अध्ययन हमें इस संबंध में सावधान करेगा, इसलिए इसमें ध्यानपूर्वक भाग लें और वचन से सीखें ताकि कोई कड़वी जड़ आपके इर्द गिर्द, आपके आसपास, आपके परिवार में ना निकलने पाए। आइए अपने अध्ययन में आगे बढ़ें।
मित्रों, पिछले अध्ययन में हमने चार प्रतिक्रियाओं को देखा था जब परमेश्वर हमें अनुशासित करता है, और हमने पौलुस के जीवन में देखा कि वह अपने शरीर को वश में रखने के लिए कैसे मारता और कूटता है ताकि शारीरिक लालसाओं का शिकार न बने। आज हम उसके आगे अध्ययन करेंगे और इब्रानियों की पत्री बारह अध्याय उसके पंद्रह पद से पढ़ेंगे। आइए हम पढ़ें। ध्यान से देखते रहो, ऐसा न हो कि कोई परमेश्वर के अनुग्रह से वंचित रह जाए या कोई कड़वी जड़ फूटकर कष्ट दे और उसके द्वारा बहुत से लोग अशुद्ध हो जाएं। ध्यान से देखते रहो। इसमें दिशा निर्देश का विचार निहित है। यह दिशा क्या है?
हम इब्रानियों के पत्री बारह अध्याय उसके दो पद में देखते हैं, जहां पर लेखक कहता है, और विश्वास के कर्ता और सिद्ध करने वाले यीशु की ओर ताकते रहें, जिसने उस आनंद के लिए जो उसके आगे धरा था, लज्जा की कुछ चिंता न करके क्रूस का दुख सहा और परमेश्वर के सिंहासन की दाहिनी ओर जा बैठा। लिखा है कि कोई परमेश्वर के अनुग्रह से वंचित हो जाए। यहाँ वंचित का अर्थ धर्म त्याग नहीं है, इसका अर्थ है पिछड़ जाना। विश्वासी को मनुष्य की अपेक्षा प्रभु यीशु पर आंखें गड़ाए रहना है, अन्यथा वह परमेश्वर के अनुग्रह को प्राप्त नहीं कर पाएगा। परमेश्वर के पास असीम भंडार है और वह अपनी संतान पर बहुतायत से अनुग्रह बरसाना चाहता है। वह इसमें अति सक्षम एवं योग्य है। प्रभु यीशु ने हमारे पापों का दंड चुकाया। परमेश्वर दया और अनुग्रह का धनी है और वह हमें इसमें मालामाल कर देना चाहता है। परंतु समस्या यह है कि हम अनुग्रह प्राप्ति से पीछे हट जाते हैं। मेरे मित्रों, हम यहाँ सत्य की चर्चा कर रहे हैं जिसे आप परमेश्वर के पास जाकर थाम सकते हैं। यही तो इसकी महिमा है और इस पत्री का संदेश है। क्या आप आज उसके पास गए हैं? आपने श्रद्धापूर्वक तो उससे बात की होंगी, परंतु क्या आपने उससे पिता रूप में बातें की हैं? उसे अपने बारे में सब कुछ बता दें। उससे कहें कि आपको अनुग्रह की आवश्यकता है। हम सबको अनुग्रह की आवश्यकता है और वह उपलब्ध है। हमें केवल मांगने की आवश्यकता है। परमेश्वर के अनुग्रह से वंचित ना हो जाएं। लिखा है, कोई कड़वी जड़ फूटकर कष्ट दे और उसके द्वारा बहुत से लोग अशुद्ध हो जाएं। एक विश्वासी कलीसिया में कल्पना से परे समस्या खड़ी कर सकता है। एक मछली पूरे तालाब को गंदा कर देती है। हमें परमेश्वर से अनुग्रह की याचना करना है कि हम अपनी अगम परिस्थितियों में जीवन निर्वाह कर पाएं और हमारे मन में किसी भी प्रकार की कड़वाहट उत्पन्न ना हो।
इब्रानियों की पत्री बारह अध्याय उसके सोलह पद में आगे हम पढ़ते हैं, लिखा है, ऐसा ना हो कि कोई जन व्यभिचार या एसाव के समान अधर्मी हो, जिसने एक बार के भोजन के बदले अपने पहलौठे होने का पद बेच डाला। मित्रों, व्यभिचारी से यहाँ अभिप्राय है आत्मिक अनाचार। परमेश्वर से हटकर दैहिक लालसाओं का संकट मंडराता रहता है। एसाव ने अपने पहलौठे का अधिकार बेच दिया था। उसे प्रभु यीशु का वंशज होना था और अब्राहम के परिवार का याजक होना था, परंतु उसने इसकी चिंता नहीं की और सांसारिक लालसा के वश में हुआ। वह आत्मिक बातों में रुचि नहीं रखता था। आगे देखते हैं अधर्मी। अधर्मी का अर्थ यहाँ है ईश्वर विरोधी, अर्थात एसाव को ईश्वर से कोई लगाव नहीं था। उसे परमेश्वर से संबंध बनाने में कोई रुचि नहीं थी। वह परमेश्वर के प्रति किसी प्रकार का उत्तरदायित्व संभालना नहीं चाहता था। उसने अपने पहलौठे होने के अधिकार का महत्व न जानते हुए एक कटोरे दाल के लिए उसे बेच दिया। इसी प्रकार अनेकों ने अपनी आत्मा, विवेक बेच दिए हैं। कुछ ने शराब के लिए, कुछ ने यौनाचार के लिए, किसी ने नशीले पदार्थों के लिए, किसी ने भ्रष्टाचार के लिए। अतः परमेश्वर की संतान के लिए संकट यह है कि वह परमेश्वर से हटकर दैहिक लालसाओं में लिप्त हो जाए। हम या तो प्रभु यीशु के संबंधों में आगे बढ़ेंगे या पिछड़ जाएँगे। हम एक ही स्थान में रुके नहीं रहेंगे। इब्रानियों की पत्री बारह अध्याय उसके सत्रह पद में आगे लिखा है, तुम जानते हो कि बाद में जब उसने आशीष पानी चाही तो अयोग्य गिना गया और आँसू बहा बहा कर खोजने पर भी मन फिराव का अवसर उसे न मिला। धर्मशास्त्र के कुछ अंश गलत समझे जाते हैं, जैसे यह पद। इसे पढ़कर ऐसा प्रतीत होता है कि एसाव पश्चाताप करना चाहता था, परंतु परमेश्वर ने उसे अवसर नहीं दिया। परंतु लेखक का अभिप्राय कुछ और है। एसाव ने अपना पहलौठे का अधिकार तो बेच दिया, परंतु बाद में उसे पता चला कि उस अधिकार के साथ उसका उत्तराधिकार भी था।
उसे अपने भाई से दो गुना अधिक मिलना था। कहने का अर्थ यह है कि एसाव केवल शारीरिक आवश्यकताओं को ही देख पाता था। वह उस चोर के समान था जो पकड़े जाने पर पछता रहा था। वह इसलिए नहीं पछताया कि वह चोर था और उसने चोरी की। उसे दुख इस बात का था कि वह पकड़ा गया। इसी प्रकार एसाव भी परमेश्वर की ओर फिरने और आत्मिक आशीषों के प्राप्त करने के लिए दुख नहीं मना रहा था। उसे दुख था कि वह सांसारिक संपदा से वंचित हो गया था। सच तो यह था कि वह परमेश्वर का विरोधी था। हम इब्रानियों की पत्री 12 अध्याय उसके 18 से 21 पद में आगे पढ़ते हैं। यहाँ पर लिखा है, तुम तो उस पहाड़ के पास जो छुआ जा सकता था और आग से प्रज्वलित था और काली घटा और अंधेरा और आंधी के पास और तुरही की ध्वनि और बोलने वाले के ऐसे शब्द के पास नहीं आए, जिसके सुनने वालों ने विनती की कि अब हमसे और बातें न की जाएं, क्योंकि वे उस आज्ञा को न सह सके। यदि कोई पशु भी पहाड़ को छुए तो उस पर पथराव किया जाए। और वह दर्शन ऐसा डरावना था कि मूसा ने कहा, मैं बहुत डरता और कांपता हूं। मेरे मित्रों, यहाँ लेखक सीनै पर्वत पर मूसा की व्यवस्था देने के समय के दृश्य का वर्णन कर रहा है। यह पुरानी व्यवस्था वाचा है। वस्तु स्थिति यह थी कि यरूशलेम के ये मसीही जन बहुत हानि उठा रहे थे। प्रथा के अनुसार मंदिर जाना उनका अब भी अभ्यास था। वहां वे मूसा की व्यवस्था का पाठ सुनते थे, परंतु अब वे व्यवस्था से भी वंचित हो गए थे और मंदिर की रीतियां भी त्याग चुके थे और इस कारण वे समुदाय का भाग नहीं रहे। उन्हें ऐसा लगता था जैसे वे जाति बाहर थे। यही कारण है कि लेखक उनसे कहता है कि वे तो एक भिन्न पहाड़ के निकट आए हैं और वे सीनै पर्वत के पास लौटकर जाना नहीं चाहेंगे। निर्गमन की पुस्तक अध्याय 32 में हम देखते हैं कि सीनै पर्वत पर जब व्यवस्था दी गई थी तब तीन हजार मनुष्यों की मौत हुई थी, परंतु पेंतिकोस्त के दिन तीन हजार मनुष्यों ने मुक्ति पाई थी।
कहने का अर्थ यह है कि व्यवस्था का दिया जाना वास्तव में एक दुखद अनुभव था, परंतु पेंतिकुस्त के दिन जब सुसमाचार सुनाया गया तो मनुष्यों ने नया जन्म पाया। मेरे मित्रों, सीनै पर्वत का दृश्य भयानक था। गर्जन, बिजली चमकना, भूकंप, आंधी, आग, तुरही की बढ़ती हुई आवाज, वह दृश्य ऐसा भयानक था कि इस्राएलियों ने मूसा से कहा, तू हमसे बातें करे तो हम सुनेंगे, परंतु परमेश्वर को मत बोलने दे, नहीं तो हम मर जाएंगे। इसे हम निर्गमन की पुस्तक 20 अध्याय के 19 पद में पाते हैं। अतः लेखक कहता है, तुम वहां तो जाना नहीं चाहोगे, हमसे वह सब त्याग दिया गया है। मेरे मित्रों, मेरी कलीसिया में एक अति प्रिय महिला थी, परंतु वह वैसी ही थी जैसी स्त्री के लिए पौलुस दूसरा तीमुथियुस की पत्री 3 अध्याय उसके 6 से 7 पद में कहता है। लिखा है, इन्हीं में से वे लोग हैं जो घरों में दबे पांव घुस आते हैं और उन दुर्बल स्त्रियों को वश में कर लेते हैं जो पापों से दबी और हर प्रकार की अभिलाषाओं के वश में हैं और सदा सीखती तो रहती हैं पर सत्य की पहचान तक कभी नहीं पहुंचती। वह एक धनी परिवार से थी, अतः खाना पीना आदि उसका अभ्यास था तथा अनाचार से चूकती भी नहीं थी, परंतु बाइबल अध्ययन में आना चाहती थी। वह आराधनालयों में भी आती थी, परंतु मेरी कलीसिया की सदस्य नहीं थी। एक दिन मैंने व्यवस्था पर उपदेश दिया तो बाद में उसने मुझसे कहा, व्यवस्था का दिया जाना कैसा अनुपम दृश्य था। मैंने उससे कहा कि व्यवस्था का दिया जाना अनुपम नहीं, वरन बाइबल में एक सर्वाधिक भयानक दृश्य है और व्यवस्था से उद्धार कभी नहीं हो सकता। यही कारण था कि उसमें बलि चढ़ाने का प्रावधान था। एक पशु की जान जाती थी और उसका लहू बहाया जाता था। व्यवस्था तो उन्हें दोषी ही ठहराती थी। ये इब्रानी विश्वासी मंदिर जाकर विधियां निभाने के आदी थे, परंतु अब ऐसा कुछ नहीं था। अतः लेखक कहता है कि उनके पास अब भी कुछ है। इब्रानियों की पत्री 12 अध्याय उसके 22 पद में लिखा है, पर तुम सिय्योन के पहाड़ के पास और जीवते परमेश्वर के नगर स्वर्गीय यरूशलेम के पास और लाखों स्वर्गदूतों।
यहाँ स्मरण रखें कि लेखक इब्रानियों को लिख रहा है। सिय्योन पर्वत यरूशलेम में दाऊद का स्थान था। उसका महल वहां था और उसकी कब्र भी वहीं है। सिय्योन दाऊद का मनपसंद स्थान था। अधिकांश इब्रानी विश्वासी अब भी यरूशलेम में पर्व मनाने जाते थे, परंतु सताव आरंभ हो जाने के कारण उन्हें यरूशलेम से बाहर निकाल दिया गया था। अतः लेखक उन्हें आश्वासन देता है कि उनका यरूशलेम स्वर्ग में है। सिय्योन पर्वत स्वर्गिक स्थान है और जीवित परमेश्वर का अनंत नगर है। प्रकाशित वाक्य की पुस्तक में उसे नया यरूशलेम कहा गया है। मैं आपका मकान संख्या और मार्ग का नाम तो नहीं दे सकता, परंतु मेरा पता निश्चय ही नए यरूशलेम का है। मेरे मित्रों, परमेश्वर के अनुग्रह से हम यहाँ पहुंचे हैं। हमें यहूदियों की तुलना में जो व्यवस्था के अधीन थे, प्रभु यीशु में कहीं अधिक उत्तम वस्तुएं प्राप्त हैं। लिखा है, लाखों स्वर्गदूतों। मैं पहले भी कह चुका हूं और फिर कहता हूं कि स्वर्गदूतों की सेवा कलीसिया से संबंधित नहीं है, परंतु हम एक दिन नए यरूशलेम में अवश्य होंगे। प्रकाशित वाक्य की पुस्तक में यूहन्ना एक महान आराधना का दृश्य व्यक्त करता है जो उसने स्वर्ग में देखा। वह कहता है कि दस हजार गुणा सृजित प्राणी वहां हैं। तदुपरांत उसने मुड़कर देखा कि वहां असंख्य लोग थे। ये परमेश्वर के स्वर्गदूत थे। मैंने कभी स्वर्गदूत नहीं देखे, परंतु उनके बारे में सोचता अवश्य हूं। एक दिन मैं नए यरूशलेम में प्रवेश करके आपके साथ मेमने की आराधना में सहभागी होऊंगा। वहां स्वर्गदूत भी होंगे। मैं उनसे बात करना चाहूंगा। क्या आप उनसे बात करना चाहेंगे? यदि कोई मुझसे कहता है कि उसने स्वप्न में स्वर्गदूतों से बात की, तो मैं उससे कहता हूं कि वह अपने रात के भोजन का ध्यान करें कि क्या खाया था। इससे उसे स्वर्गदूत के दर्शन की बात समझ में आएगी। मेरे मित्रों, यदि आप सोचते हैं कि आपने स्वर्गदूत को देखा है तो यह आपका भ्रम है, परंतु हाँ, आप उनके निवास स्थान में अवश्य जाएंगे।
हम इब्रानियों के पत्री बारह अध्याय उसके तेईस पद में पढ़ते हैं। यहाँ पर लिखा है, और उन पहलौठों की साधारण सभा और कलीसिया जिनके नाम स्वर्ग में लिखे हुए हैं, और सबके न्यायी परमेश्वर के पास और सिद्ध किए हुए धर्मियों की आत्माओं। ध्यान दीजिए, लिखा है उन पहलौठों। यद्यपि प्रभु यीशु पहलौठा कहा गया है, परंतु यहाँ यह उसके संदर्भ में नहीं है। लेखक उन्हें पहलौठा कह रहा है जिनका नया जन्म हुआ है। केवल वे ही स्वर्ग में होंगे। यह पहलौठों की कलीसिया है जो उठाए जाने के दिन यहाँ लाए जाएँगे। तब आगे देखते हैं, जिनके नाम स्वर्ग में लिखे हुए हैं और सबके न्यायी परमेश्वर के पास। मैं परमेश्वर को धन्यवाद कहता हूँ कि जब मैं सबके न्याय के समक्ष खड़ा होऊँगा, तब वहाँ एक मनुष्य होगा जिसने मेरे पापों का दंड चुका दिया होगा और मेरा लेखा स्पष्ट होगा। तब आगे लिखा है, सिद्ध किए हुए धर्मियों की आत्माएँ। यहाँ सिद्ध का अर्थ है पुराने नियम के भक्तों की आत्माएँ जिनको उद्धार प्राप्त हुआ है, क्योंकि परमेश्वर का मेमना जो जगत के पापों को उठा ले जाता है वह उनके लिए भी मरा। आज हर एक मनुष्य जाति जो उस पर विश्वास करता है वह उसके राज्य में प्रवेश कर सकता है, चाहे आप कोई भी क्यों ना हो। मेरे मित्रों, आज हम सब के लिए क्या ही सौभाग्य की बात है कि हमारे लिए कोई एक है जिसने अपने उस बहुमूल्य लहू को बहा दिया और हमारे पापों से हमें छुड़ाने के लिए कीमत चुका दिया, ताकि मैं और आप भी उन पहलौठों की गिनती में आ सकें। क्योंकि यदि आप प्रभु यीशु को अपना उद्धारकर्ता ग्रहण करते हैं तो निश्चय ही आप उसके राज्य में प्रवेश करते हैं।
पिछले प्रश्न का उत्तर है ए, चार। इस अध्ययन के अनुसार हम परमेश्वर द्वारा दी गई ताड़ना के प्रति चार प्रकार की प्रतिक्रियाएँ दे सकते हैं। आज का प्रश्न है, इब्रानियों बारह का सोलह में किसकी तुलना अधर्मियों से की गई है जो अपनी आत्मा या विवेक को शारीरिक अभिलाषाओं के लिए बेच देते हैं? A Shimshon, B Cain, C Ishmael, D Esau.
मित्रों, इस प्रश्न का उत्तर हमें कल सुबह छः बजे से पहले विकल्प ए, बी, सी या डी के साथ अपना नाम, पता, स्थान के साथ nine six five one four three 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 nine seven पर sms या व्हाट्सएप करें। सभी विजेताओं को विशेष पुरस्कार प्रदान की जाएगी। धन्यवाद।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।
प्रिय भाइयों एवं बहनों, परमेश्वर कभी नहीं चाहता कि हम में से कोई किसी भी संकट में पड़े, कोई किसी आशीष से वंचित हो जाए। ये एक सच्चाई है, लेकिन सच्चाई ये भी है कि परमेश्वर अपने नियम के आधार पर ही काम करता है, ना कि हमारे विचारों के आधार पर वो कार्य करता है। उसके आशीष देने का तरीका उसके नियम के आधार पर है। इसलिए हम सबसे आह्वान करता है कि सबसे मेल मिलाप रखने में और उस पवित्रता के खोजी हों जिसके बिना कोई प्रभु को कदापि ना दिखेगा। और ध्यान से देखते रहो, ऐसा ना हो कि कोई परमेश्वर के अनुग्रह से वंचित रह जाए या कोई कड़वी जड़ फूट कर कष्ट दे और उसके द्वारा बहुत से लोग अशुद्ध हो जाएं और उद्धार से वंचित हो जाएं। परमेश्वर नहीं चाहता कि हम सब दंड के भागी हों, लेकिन यदि हम परमेश्वर की विधियों और आज्ञाओं का पालन नहीं करते हैं तो वह उसका प्रतिफल हमें निश्चित देगा, क्योंकि वह नहीं चाहता कि हमारे अपवित्र कार्यों के कारण हमारे आसपास बाकी लोग भी परमेश्वर के नियम के विरोधी बन जाएं। हम स्वभाव से परमेश्वर के विरोधी हैं और हमारे इस चरित्र को सिर्फ परमेश्वर ही बदल सकता है। केवल परमेश्वर का वचन आपके और मेरे जीवन को बदल सकता है। इसलिए हम प्रतिदिन उसके वचन का अध्ययन करते आते हैं। यदि हम परमेश्वर के प्रबंध को जो उसने यीशु मसीह में पूरा किया है इसे स्वीकार करेंगे तो वह हमारे नाम को स्वर्ग में लिख देगा, स्वर्ग की पुस्तक में लिख देगा। आइए हम एसाव की तरह देह की बातों को पूरा करने के द्वारा संसार की चीज़ों का लालच ना करें, परंतु स्वर्गीय बातों पर मन लगाएं। आइए मित्रों, एक निर्णय करें कि हम परमेश्वर की बुलाहट के योग्य चाल चलेंगे जैसा उसने हमें बुलाया है। आइए हम प्रार्थना करें। हमारे स्वर्गीय पिता, हम धन्यवाद देते हैं आपके इस अद्भुत वचन के लिए जो आपने हमें दिया कि प्रभु हम विश्वास योग्यता के साथ अपने जीवन को जीते रहें, क्योंकि आप हमसे प्रेम करते हैं और आप चाहते हैं कि आप हमें आशीष दें, लेकिन हमारे जीवन के पाप, हमारे स्वभाव कई बार आपको आशीष देने से रोक देते हैं। पिता, हम प्रार्थना करते हैं हमारे दर्शकों के लिए कि उनके जीवन में ऐसा बल और सामर्थ्य दें कि वे विश्वास के इस जीवन में आगे बढ़ते चले जाएं और कोई भी कड़वी जड़ उनके जीवन में, उनके परिवार में ना आने पाए। पिता, आज जैसा हमारे दर्शकों ने विनती किया है, हम विशेष तौर पे प्रार्थना करते हैं उन लोगों के लिए जो सेवा में हैं, हमारे वे दर्शक जो सेवकाई कर रहे हैं, जो पासवान हैं, जो प्रचारक हैं, जो किसी न किसी रीति से किसी सेवा के साथ जुड़े हुए हैं और आपके नाम को महिमा लाने देने की कोशिश कर रहे हैं। उनके जीवन में ऐसे कई बातें हैं जो कि उनके सेवा का विरोध करती हैं, परंतु प्रभु हमारी प्रार्थना है कि उन्हें आप एक ऐसी जीवन दे पिता जिसके द्वारा वे दृढ़ता से आपकी सेवा में बने रहें। उनकी इस खेती के लिए हम प्रार्थना करते प्रभु कि आप उसे फलवंत करें। उनकी जो सेवकाई है प्रभु, उसके द्वारा बहुत सी आत्माएँ प्रभु यीशु क्रिस्ट को जाने और उद्धार के अनुभव को प्राप्त करें, ताकि पिता आपके दास, आपके लोग प्रभु जो पासवान हैं, प्रचारक हैं प्रभु, या सेवकाई में हैं, वो आपकी सेवा में बहुत से लोगों को प्रभु यीशु आपके निकटता में लाने पाए। आप इस प्रार्थना को सुन रहे हैं और इसका उत्तर हमें देने वाले हैं, इसलिए हम धन्यवाद के साथ इस विनती को यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। दोस्तों, मैं विश्वास करता हूं कि आज के इस अध्ययन के द्वारा आपने निश्चित तौर पर आशीषों को प्राप्त किया होगा। जी हाँ, आपको मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूं कि 18 सितंबर 2022 को हमारा बाइबल क्विज इसी इब्रानी की पत्री पर आधारित है, जिसके लिए आप तैयारी कर रहे हैं। आपके पास यदि किसी बात को जानने की आवश्यकता है तो आप हमें फ़ोन के द्वारा संपर्क करें और प्लीज़ एक मिस कॉल या फ़ोन कॉल के द्वारा आप हमें संपर्क करके बताएँ कि आप आज हमारे साथ जुड़े हुए थे। आपकी उपस्थिति के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। प्रभु आपको आशीष दे। धन्यवाद।